हिंदुस्तान में शहीदों की शहादत को सलाम करने के लिए आज का ये कारिकम प्रवा के द्वारा देश राग, पहले कविता और उसके बाद संगीत का कारिकम भी होगा, ये संगीत और सहित्ति के महुस्सों को शुरू करते हैं मा की बंदना के साथ, हमारे उज्जेन के एक बहुत मश्रूर शायर हुए रमेश सोज, उन्होंने कहा कि बहुत रोते हैं पर दामन हमारा नम नहीं होता, इन आखों के बरसने का कोई मोसम नहीं होता, मैं अपने दुश्मनों के बीज भी महफूज रहता हूं, मेरी मा की दुआओं का खजाना कम नहीं होता, आए हम सब सभागे शाली हैं कि हम दो मा को शरह में रहते हैं मा चामूंडा और मा तुलजा भावाणी, एक हमारी मा ये भारत माता, एक मा वो जो हमें शबद बोलना और लिखना सिखाती है, एक मा वो जो हमें नो मैने अपने गर्ब में पाल कर दुनिया देखने का उसर देती है, हम प्रणाम करें तो हमारे परिवार में जब भी कोई शुपकारिय होता है तो हम अपनी बेटियों को आगे करते हैं मैं भी आज इस मंच की सबसे लड़ली प्यारी बेटी को आगे करता हूं अदर्नी गोरी मिश्रा से निवेदन करता हूं की गोरी आओ माके चर्णार बिंद मे के शब्द पुष पर्पित करके आजादी के पुर्व संद्या की ये कविता के श्याम के शुरुवात करो आप एक बार जोरदार तालियों की गढ़गाट के साथ उनका अभिनंदर के ग्यान मुद्र का विरुपा महा विद्यमा शार्दे को नमन करते वे समानित मंच को नमन करते वे मंच प्यासिन देश के सरवस्रिस्ट कलमकारों को नमन करते वे संसकार साहित्ती सौंदर ये पराक्रम की आपकी इस पावंधरा को नमन करते वे आप सभी रसकी शुताओं को नैनी तालसिया इस तन्नी कलम की ओर से अपनी माता पिता द्वारा सिखाएगे संस्कार को ने साथ सबसे पहले प्रणाम करती हूँ मेरा सौभाग यहाज देवास की धर्ति पे मुझे आदीश हुआ है इस कवी संबेलन की शुरुवात अपनी स्वरद्वारा मावीडा पाने की वंदना करके आदर्निया शश्रीकांत यादव जी का तहे दिल से धन्यवाद अदा करना चाहतू जिन्होंने मुझे यादेश दिया कि मावीना पाने की वंदिना करके आज के इस उत्सव को महसों में बदलने की एक छोटी सी कोशिश करूँगी मैं अपनी द्वारा वंदिना प्रारंब करूँ लेकिन एक निवेधन करना चाहती हूँ कि बेशक पूरा कवी सम्मेलन आप किसी भी मन से सुने, किसी भी ढंग से सुने, किसी भी भाव या स्वभाव के साथ सुने लेकिन जितनी देर आपकी इस पवित्र आंगन में ये गौरी वंदिना करेगी आप इस गौरी का साथ दे दिजेगा माधुर्ग के महा गौरी की कृपा भी आप पे अवश्य बढ़तेगी इस उम्मी से वन्दना प्रारंब करते हूं मेरे साथ जुड़ जाएगा पढ़ते हूं शब्द को सवार दे इसका बेश थोड़ा सा कम कर दिजेगा शब्द को सवार दे अर्थ को निखार दे पंक्तियों को प्यार दे आज मा सरस्वती शब्द को सवार दे देखिए हमारे देश में किस तरह से पूजा अरचना होती है मैं देखना चातू की देवास की वो धर्ती जहां आज भी मा दुरुगा को पूजा जाता है तो एक भी हाथ खामोश न रहे तन मन से मेरे साथ जुड़ जाएगा मा की आरादना पुना प्रारंब करती हूं शब्द को सवार दे अर्थ को निखार दे पंक्तियों को प्यार दे आज मा सरस्वती शब्द को सवार दे अर्थ को निखार दे पंक्तियों को प्यार दे आज मा सरस्वती शब्द को सवार दे अश तेरे मंच के अभी तेरी शरण में है सब जमान भर का दर्द दिल में है लिये हुए घाट घाट पर गए ये घुटन के काफिले जक्म सार शब्द की मशीन से ये हुए लेकनी को धार दे व्यक्ति को विचार दे दुस्टता को मार दे आज मा सरस्वती शब्द को सवार दे अर्थ को निखार दे पंक्तियों को प्यार दे आज मा सरस्वती शब्द को सवार दे आज मासरस्वती तु ऐसा वर्दान दे शब्द पुत्र सूर्य बीज बोए अंधियार में रास्ट्य हो सबल प्रबल चीत नामे क्रांति दल शत्रु के समक्ष वक्ष नाजु के प्रहार में गीत हम पे वार दे, कंठ स्वर को हार दे कावी को प्रचार दे आज मासरस्वती शब्द को सवार दे अर्थ को निखार दे पंग्तियों को प्यार दे आज मासरस्वती दुस्चता को मार दे आज मासरस्वती कावी को प्रचार दे आज मासरस्वती जहाँ दुश्वार है राही वही आराम लिखा है यू लगता है महबत का कोई पैगाम लिखा है मैं अपना घर समझ करके चली आई यहां क्योंकि तुम्हारे दिल के दरवाजे पे मेरा नाम लिखा है और बड़े भाया ने कश्मीर की बात कही जब उन्होंने कश्मीर की बात कही है तो यह सब हम भी जानते हैं कि हम भी उतने ही खुश हैं जितने शायद आज उनकी पंक्तों ने यह दरशाया है कि कितनी खुशी हर एक भारतवासी को मिल रही है ऐसा लग रहा है कि कश्मीर नहीं बलकि कश्मीर के हमारे रिष्टेदार आज मुक्त हो चुके हैं और इस आजादी का जश्न मनाते वे मंच में बैठे बैठे आदर्णिय शाशिकान भाहिया जी की पंक्तियों से प्रेडित हो के मैंने कुछ पंक्तिया निखी है विनित भाहिया और शाशिकान भाहिया जीसे जच्वाना भी चाहते और उनका अशिरवाद ले करके पढ़ना चाहते हूँ देखना चाहते हूँ कितनी सफलों पाई हूँ इस जश्न को इस आजादी को मनाने में अपने माध्यम से सुनेगा हम अपने आप की नजरों में कहलाएंगे अपराधी सदाए दे रही हमको चलो कश्मीर की वादी सदाए दे रही हमको चलो कश्मीर की वादी ये आजादी के लमहें भी घड़ी शुबहें के आए है कहीं रक्षा का बंधन है कहीं बंधन से आजादी कहीं रक्षा का बंधन है कहीं बंधन से आजादी कहीं रक्षा का बंधन है कहीं बंधन से आजादी बहुत बहुत धन्यवाद और प्रेम को पढ़ने के सासत एक छोटा सनिवे दिन मंच के हर एक कवे की ओर से करना चाहती हूं मिलाकर वक्त से आखी हर एक लम्हा चुरा ले हम मिलाकर वक्त से आखी हर एक लम्हा चुरा ले हम बहुत बहुत थुटिवास स Specialidente मैं चाहती हूँ आप लुग का प्रेम ऐसे ही मुझे मिलतर है क्योंकि आज बहुत कुछ नया लिखने की कोशिश करने के सासत नया सुनाने की कोशिश करने आई हूँ और बहुत डर भी लग रहा है ओज के बहुत बड़े-बड़े हस्ताक्षा इस मंच में पस्तित है धूंडे से एक बार जोर्दा तालिय इन सब के लिए हो जाएं लगतार ये सुबह से मैं देख रही हूं महनत कर रहे हैं कारक्रम को सफल बनाने के लिए ये तालिया इनके लिए बहुत कमजो हो रहे हैं आप लोग की होसला अवजाई होगी इन तालियों से बहुत-बहुत धन्यवाद पढ़तियों सुनीगा मिलाकर वक्त से आखे हर एक लमहा चुरा ले हम ये निवेदन में इसलिए भी करना चाहती हूं क्योंकि पैसे से सब कुछ खरीदना आसान है सिवाए मुस्कराहट के हमारे देश के अगर सभी प्रसिद्द कवी अगर आपके चैरे पे है यहाँ पस्तित हूं है तो इस विंती को स्विकार कीजीगा मिलाकर वक्त से आखे हर एक लमहा चुराले हम जो अपने हो नहीं पाए उन्हें अपना बना ले हम यहाँ ढूंडे से भी खुशियां कहां मिलती जमाने में तयार रखेगा अपने हाथों को यहाँ ढूंडे स भी खुशियां कहां मिलती जमाने में चलो अपने ही गम पे आज थोड़ा मुस्कुरा ले हम शुक्रिया और इसी लिए मंच के हरे कवे के ओर से आप सब की तालियों की परिभाशा देते वे अपने राष्ट प्रेम को आज पढ़ने का आप से अवसर चाहते हूं इन पंक्तों के साथ न फूलों में न कलियों में न वो माली में आती है मंच पे आया हर एक कवी कवित्री क्यों आपकी तालिया चाहता है आपकी तालियां हमाली क्या मैने रखती है इससे पहले कि मैं अपने कावी प्रेंट से आपको सरुबार करूँ आपके तालों के महत्व को आपके महत्व को बताना चाहते हूं और इस बर आप मेरे लिए नहीं बलकि अपने सम्मान में हाथ खड़े करेंगे मातर शक्ति को नमन करते हूं की घंटी से वो एक आवाज जो आती किसी मंदी की घंटी से वही आवाज हमको आपकी ताली में आती है बहुत बहुत धन्यवाद और इसे उम्मीद के साथ कुछ कहना चाहते हूं और इसलिए भी कहना चाहती हूं कि जो लगे प्यास तूस प्यास को गंगा कर दे दुश्मनों के दिलों में खौफ से दंगा कर दे दुश्मनों के दिलों में खौफ से दंगा कर दे ए मेरे प्यारे वतन जाने लुटा दू तुझ पर मेरे मौला मिरियाँ चल को तिरंगा कर दे बहुत बहुत धन्यवाद और अब मैं वो काविपार्ट शुरू करना चाहती हूँ जिसमें शायद कुछ तुटियां भी रहें लेकिन मैं चाहती हूँ मंच के ननी कलम होने के नाते आप अपनी परिवार का छोटा सा शिशु समझ के माफ कर देंगी क्योंकि सब कुछ नया है वो इसलिए नया है क्योंकि मैं आज हमारे राष्ट के दो बड़े ओज के कवियों के सम्मुक अपना काविपार्ट कर रहे हूँ कहीं मुझसे कोई चूक ना हो जाए इसलिए वो आज जाच भी देंगे और आप परताल भी कर देंगी कि मैं कितनी सफल हो पाई हूँ ओज के हस्ताक्षर के सामने ओज पढ़ने में प्रतम वो छंद जो आपके सम्मुक माशार्दे के चड़नों में रखना चाहती हूँ सुनेगा मात अशार्दे मविणा पाण की पुजारन हूँ केवल कलम पैचान रखती हूँ मैं मात अशार्दे मविणा पाण की पुजारन हूँ केवल कलम पैचान रखती हूँ मैं और की तो और जाने आप माने या ना माने और की तो और जाने आप माने या ना माने पर खुद अपनी जुबान रखती हूँ मैं मान रखती हूँ सम्मान रखती हूँ संग में सदाही स्वाभी मान रखती हूँ मैं नैनों में समाया हूँ आ मेरे नैनी ताल पर दिल में हमेशा हिंदुस्तान रखती हूँ मैं दिल में हमेशा हिंदुस्ताने रखती हूँ मैं बहुत दो धन्यवाद और अगला चंद मैं आपके निवेदन से पूंड करना चाहती हूँ आप से विंति करते वे सुनेगा स्वागत आज की जो शाम साथ आपने दिया तो देख आज की जो शाम साथ आपने दिया तो देख लेना बात कितनी सुहानी बन जाएगी मन की अंग उठी में जड़ेंगे शब्द मड़े कसे भूल न सकोगे वो निशानी बन जाएगी दिल था मिलेना गोरी दिल में समान जाएगी बातों बातों में कोई कहानी बन जाएगी छोरी एक कमाल की है गोरी नैनी ताल की है तालियों से चाल मसे तानी बन जाएगी बहुत बहुत धन्यवाद इससे पहले कि मैं आगे के वो चंद आपके आंगल में पढ़ हूँ एक छोटा सा वृत्तांत याद दिलाना चाहती हूँ जादा दूर जाने की जरूरत नहीं हाला कि यह वही भारादेश है जहां पे कन्या पूजन होता है लेकिन अफसोस होता है कि यह वही भारादेश है जहां भृून हत्याएं भी होती है जहां बेटियों के साथ अकसर दोराचार होता है यह पंक्तिया मैं इसलिए भी कहना चाहती हूँ क्योंकि आगे अगर हम सैनिकों तक पहुशने हैं तो सैनिकों को जन देने वाली वो मा वो बेटी वो पत्नी जो अपने रिष्टे को कुर्बान कर देती है उन सैनिकों को शहीद होने के लिए सहरते भेज देती है तम मैं उस बेटी का महत्व बताना चाहतू इस चार पक्तिकी मादम से विधाता भी जिसे पाने की खातिर खूब रोता है यहां कुछ बेटिया बैठे वी हैं उनको समर्पित करते हूँ यह पंक्तिया और आप सब का आशिरवाद चाहते हूँ मेरे साथ मिल करके उन बेटों का संबान के जगा और उन लोगों के मुपे तमाचा मारेगा जो भूण हत्या जैसे कुकृत्त करते हैं विधाता भी जिसे पाने की खातिर खूब रोता है नियनतासिस्टिका प्रारंब जिसके द्वार सोता है ये गुल्शन की महकती खुश्बूए कहती जमाने से जहां पर बेटिया होती वही पर स्वर्ग होता है और इसी घराने से जुड़ोवा मेरा ये अगला चंद है उन्नाओ कांड जो शायद आप सबने सुना होगा कितने लोगों ने उसकी ख़बर सुनी थी हाथ खड़े करके मुझे बताब बस उसी को ध्यान में रखेगा और आपको लगे कि गौरी ने एक ऐसा संदेज दिद्याओ कि हर भारत की नारी और बेटी को ऐसा ही बन जाना चाहिए तो मुझे आश्रवाद दिजेगा और हर एक बेटी का गौर बढ़ाएगा पढ़ती हूं कृष्ण की निगाह से निहार जो तनिक भी तो सुद भुद भूल राधारानी बन जाएगी प्रेम भक्ती भावना में विश्च भी पियेगी हस गाएगी तो मीरा सी दिवानी बन जाएगी देश पे कुद्रिस्ट यदि डाली जो भी दिशियों ने राण में जाएगी गोरी तो है शिव की आनन्य सेवी का परंतु असमिता लूटेगी तो भावानी बन जाएगी असमिता लूटेगी तो भावानी बन जाएगी आसमिता लोटेगी तो भावानी बने जाएगी बहुत बहुत धन्यवाद और इसी घराने की एक छंद को और आपसे जोड़ना चाहती हूँ और वो इसलिए क्योंकि शायद मैं नहीं बलकि आप सब भी यही चाहते हैं अगर आपको लगी कि मैंने अपने मन के सासत आपके मन की बात को कह करके कुछ नया कहने की कोशिश कर देए तो आशी बाती हूँ हाथ में जो हाथ लेकी चले दीने रात हाथ में जो हाथ लेकी चले दीने रात और साथ साथ सब का विकास हमें चाहिए हाथ में जो हाथ लेकी चली दिन रात और साथ साथ सब का विकास हमें चाहिए होसला पहाड सा राहाड शिर जैसी और तूट से न तूट विश्वाश हमें चाहिए होसला पहाड सा राहाड शिर जैसी और तूट से न तूट विश्वाश हमें चाहिए देश द्रोही सर जो उठाए तो ये सच मानो उनका तुझेन से विनाश हमें चाहिए रास्ट की सुरक्षा और सरक्षा है तू भारति की जय हिंद वाला वो सुभाश हमें चाहिए जय हिंद वाला वो सुभाश हमें चाहिए बहुत बहुत धन्यवाद एक बार आप सभी मुझे बता दिजे कि मैंने जो नया लिक करके आपके आंग में पढ़े आपको कैसा लगा बहुत बहुत धन्यवाद इसके बाद मैं जो पढ़ना चाहती हूं, वो शयद कहीं न कहीं, आपके चहरे पर मुस्कराहट लाने के साथ साथ, आपको थोड़ा सा और एक्टिव बनाने की कोशिश करेगा, क्योंकि काफी देर से आप लोग केवल टाली बजा रहे थे और हम लोग पढ़ रहे थे, अब म वो नहीं है, ये देवास हैं, इनको सब पता है क्या करना और कव करना है। और इनने कई बार थे, गोरी इनने कई बार थे ऐसा बार देकारा कि फिर कोई करने लाएक कहीं छोड़ा ही निकाम। तो ये तो सब जांते हैं तो पुराने खिलाडी है, एक से एक। बहुत अच् जा बोल दो अजा देखी हमारे के बुजूर्गे कितने मोके से आया देखने, पास से भाई यह स्विप्ट गाड़ी जिसकी हो भाटा ले मां से, निकलने में दिक्कत आ रही है एक बार जरा गोरी जी को बाता बरन डीजिए तालियों की गडगडार के साथ आप लोग बहुत अच्छा सुनने और इसलिए मैं चाहतु मेरे साथ थोड़ा सा आहोर ओह करेंगे हाला कि वो नहीं है जो आप शुरू से गुन गुनाते हैं कुछ नाया है कुछ अलग प्रयोग करने की कोशिश की है हाला कि जो मैंने इसमें बात कहने की कोशिश किया है आदर्णी अशाषिकांद यादव जी ने अगस्क रांती की बात की थी अभी कुछ दिनों पहले मैं कारिक्टरम में गई थी जहां मैंने इतिहास के पन्यों से कुछ बात लिकरके अपने वर्तमान को जोड़ने की कोशिश की है मैं केवल इशारा करूंगी वो इशारा अगर आप पकड़ जाएंगे तो वहीं से आपको अहा और ओहो करके ताल्यों की ताल देने पड़तियों सुनेगा अंग्रे जो भारत छोड़ो थी गांधी की तक्रीर अंग्रे जो भारत छोड़ो थी गांधी की तक्रीर मोदी बोले पत्तर बाजो तुम छोड़ो कश्मीर मोदी बोले पत्तर बाजो तुम छोड़ो कश्मीर नखाए से ना पत्थर हटा दी तीन सो सत्तर अंगरे जो भारत छोड़ो थी गांधी की तकरी मोदी बोले पत्थर बाजो तुम छोड़ो कश्मी मोदी बोले पत्थर बाजो तुम छोड़ो कश्मी नखाए से ना पत्थर हटा दी तीन सो सत्तर नखाए से ना पत्थर हटा दी तीन सो सत्तर दोहराता इतिहा स्वयम को फिर से सिद्ध हुआ देश द्रोहियों का तो पूरा कुन बागित मैं इशारा कर रही हूँ, नाम नी लूँगी वन्ना आप समझ जाएंगे मैं किसकी बात कर रही हूँ, और अपकी बार पूरे जोश के साथ पीछे वाले भी आहा हो करेंगे दोहराता इतिहा स्वयम को फिर से सिद्ध हुआ, देश द्रोहियों का तो पूरा कुनबा गिद्ध हुआ, गिद्ध बचेंगे नहीं चले जब आमित शाह केती मोधी बोले पत्थर बाजो, तुम छोड़ो कश्मीर, न खाए से ना पत्थर हटा दी तीन स सत्तर सतर साल में नहीं हुआ, वो करके दिखलाया सतर साल में नहीं हुआ, वो करके दिखलाया पैत से एहट गई तो फिर से कश्मीर हर शाया पैत से एहट गई तो फिर कश्मीर भी हर शाया आख उठाए कोई इस पर तो हम देंगे चीर आख उठाए कोई इस पर तो हम देंगे चीर मोधी बोले पत्थर बाजो तुम छोड़ो कश्मीर नखाए से ना पत्थर हटा दी तीन स सत्तर बहुत बहुत भाए बहुत भाए बहुत भाए अन्यवाद और आगर मैं यही बात आगे बढ़ा करके ले चलू तो सच बता रही हूँ यह उन्ही माउँ की कुर्बानी है उन्ही बेटियों की कुर्बानी है जिनों ने आपको इस तरह मुस्करा कर इस दुन्या में जळन दिया और आज आप मुस्करा पा रहे हैं पोटो निया आए फोटो वापस कुछ नहीं मैं इस परिवार की बेटी बन चीक यूँ बहन बन चीक यूँ इसले मेरा परिवार है मैं कुछ भी लेदे कर सकते हैं यापर लेकिन मैं सच बता रही हूँ बुजरूगों का अश्रवाद तो अब तो लेंदेन आपन कश्मीर में भी कड़ सकते हैं। जी, हमारे आदरनी शाषिकान द्यादव जी की यही एक खास्यत है। अगर हम कहीं भी चले जाएं भारत के किसी भी कवी संब्लेट के बंच पे, अगर संचालक के तौर पे सर्व से इस तक किसी की देखी जाती है, तो वो होते हैं हमारे आदरनी शाषिकान द्यादव जी एक बर जोर्दा तालिया उनके लिए हो जाएं। और मैं जिनकी भूमिका में, शायद मैं कुछ भी नहीं हूं उनके सामने। आदर्णिय विनि चोहान जी जिनको सुनने के लिए आप सब भी उपस्तितों हैं। मैं भी सुनना चाहते हूं, जिनकी प्रशन सक मेरे से जादा आप लोग भी रहे हैं। मैं एक छोटी सी घटना बताना चाहते हूं। कुछ दिनों पहले आदरने विनित चोहान जी के साथ मैं कारगिल की धर्ती पर कावेपाट करने गेती और शायद मेरे और आपके लिए गर्व की बात है कि भारत की सबसे युवा कवित्री हूँ जो कारगिल पर जा करके कावेपाट करके आए हूँ और वहीं पर भाया के सम्मुख मैंने कुछ ऐसी पंक्तिया पड़ी थी जिसको सुनके शायद भाया भी भाव विबहुर हो चुके ते अभी आप विनित भाया जी का भी वो गीश सुनेंगे जो बेटे शाहिद के बेटे के उस पे इन्होंने लिखा है बहुत प्रसिदी गित लेकिन उसकी भूमिका में ये पंक्तिया पड़ना चाहते हूँ क्योंकि पूलवामा की जो घटना आप सबको शायद याद है कोई भी नहीं भूला सकता है कभी भी नहीं भूला सकता है उस वक चौदा तारिक थी वैलेंटाइन डे था जो विदेशों के द्वारा अपने सैनिक पती को लेकिन वो ये ना कहके कि मुझे तुम्हारी याद आ रही है वापस आजाओ वो क्या कहती है जिस बात को मैंने कारगिल की धरती पे जा करके महसूस किया था और एक पतने के मन की बात को लिखने के अगर कोशिश कर दी हो भारत के इतिहास में उस देश के नारी का गौरब पढ़ने के अगर कोशिश मैंने कर देऊ उसके मन की बात कहके तो आप मेरे लिए नहीं बलकि उस नारी के सम्मान में हाथ खड़े कीजिएगा जो हस्ते हस्ते अपने सुहाग को भी कुर्बान कर देती है अभी ही तो पिया हम से गई तुम दूर सरहद पर यह सिफ हमारे भारत देश की नारी ही कर सकती कि चौदा तारीक वेलेंटाइन डे को अगर फोन करती है तो ना वो आई लव यू कहती है ना वो रोती है लगती है वो कहती है अभी ही तो पिया हम से गई तुम दूर सरहद पर ना कर ना शर्त दुश्मन की कोई मन्जूर सरहद पर ना कर ना शर्त दुश्मन की कोई मन्जूर सरहद पर महाबत देश से जो है तुमारे तुम निभा देना निच्छावर कर हमारी मांग का सिंदूर सरहद पर निच्छावर कर हमारी मांग का सिंदूर सरहद पर और वही देश की नारी आईए मैं इसी थरह से उस देश की नारी को एक गीत के मादम से गीत दंबा नहीं है केबल उसकी कुछ पंक्तियां जिस पे आदने शाशिकान भाईया जी ने खड़े होके एक बार मंद पे मुझे आशिरवाद दिया था उनका आशिरवाद देते हुए मैं इस गीत को पढ़ना चाहती हूं और देवास के इस प्रांगण में उपस्तित हर एक नारी का सम्मान करना चाहती हूं भारत मा की माठी ने लाखो हीरे उप जाए हैं आपको एक मौगा दे रही हूं इस गीत में तालों के ताल दे करके उनको सम्मानित की जगा अपनी मा को सम्मानित की जगा भारत मा की माठी ने लाखो हीरे उप जाए हैं ये हीरे भारत म बारत माता के सुत हैं और सुताएं है अपने दिल में मर जाने के डर को भर के नहीं रही कम तर हो करके नहीं रही ऐसी हिम्मतवर ताकतवर बिटियों की गुण गाती हूँ भारत मा की भारत मा की वीर सुताओं को मैं शीशनवाती हूँ और कुछ नाम इतिहास से याद दिला करके फिर से उनको नमन कराना चाती हूँ भारत मा की आरती लेते वे कहना चाती हूँ वीर अवंती बाई के चे नम्मा गुड को गुण ये तो वीर अवंती बाई के चे नम्मा गुड को गुण ये तो जासी की रानी लक्षमी बाई की गाता सुनिये तो जी जाबाई वीर शिवा में हर सद गुण भर देती है पदमावतियान की खाते जो हर व्रत कर लेती है ऐसी वीर नारियों के प्रती मन में श्रद्धा पाती हूँ भारत मा की भारत मा की वीर सुताओं को मैं शीशनवाती हूँ आकाश पर हाथ खड़ो जैसी भारत की नारियों के लिए भारत मा की वीर सुताओं को मैं शीशनवाती हूँ भारत मा की वीर सुताओं को मैं शीशनवाती हूँ और चलते चलते एक बात देश के सैनेकों को समर्पित करके आपके और अपने माध्यम से उनको सम्मानित करके इसलिए भी जाना चाहती हूँ क्योंकि यह वही भारत देश है जहां आप जैसे युवा कल जा करके हमारे लिए शहीद हो जाएंगे केवल चार पंक्तियां केवल और केवल चार पंक्तियां आपकी तरफ से उन सैनिक भाईयों के सम्मान में ले करके जाना चाहती हूँ वही सैनिक जो बिना किसी तीस तहवार की परवा किये बिना आपके और हमारी रक्षा की खातिर हस्ते हस्ते कुर्बान हो जाते हैं आएए मेरी इन पंक्तों के साथ उनको आकाश भर सलामी दीजेगा और मुझे विदाई दीजेगा कि यहां नफ्रत की तहरीरे जब एक इंसान लिखता है देखे सभी बड़े काव्य गुरों का अशिर्वाद चाहते वे पढ़ती हो यहां नफ्रत की तहरीरे जब एक इंसान लिखता है वो वंदे मातरम वाला मधुरिम गान लिखता है सभी त्योहार है कुर्बान उस सरहत के सैनिक पर जो हमारे लिए सब कुछ कुर्बान कर देते हैं आईए उनके लिए हम भी कुर्बान करते हैं, सभी त्योहार है कुर्बान, उस सरहग के सैनिक पर, उस सरहग के सैनिक पर, जो अपने खून के छीटों से हिंदुस्तान लिखता है, जाय हिं जाय म वादु.